दिल्ली कैपिटल्स का पहली बार आईपीएल खिताब जीतने का सपना एक बार फिर टूट गया। लीड राउंड में शानदार प्रदर्शन कर अंक तालिका में टॉप पर रहने वाली दिल्ली को क्वालिफायर टू में कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा। दरअसल KKR ने रोमांचक मैच में दिल्ली को तीन विकेट से हराया। दिल्ली को फाइनल में पहुँचने के लिए दो मौके मिले, लेकिन दोनों मैच हार कर टीम बाहर हो गई। दिल्ली कैपिटल्स के प्लेयर हार के बाद काफी मायूस नजर आए। कप्तान ऋषभ Pant और पृथ्वी शॉ मैच के बाद आंसुओं को रोक नहीं पाए। KKR के खिलाफ मैच में एक मौका ऐसा भी आया जब लगा कि दिल्ली मैच जीत सकती है। हालाँकि राहुल त्रिपाठी ने छक्का मारकर दिल्ली की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। मैच से पहले दिल्ली कैपिटल्स के स्टीव स्मिथ और कोलकाता नाइट राइडर्स के कोच ब्रेंडन मैकुलम इस तरह पिच का जायजा लेते नजर आए। दोनों इस दौरान हँसी मजाक भी करते नजर आए। वहीं टॉस गंवाकर पहले खेलते हुए दिल्ली की शुरुआत खराब रही। पांचवें ओवर में वरुण चक्रवर्ती ने पृथ्वी शॉ को आउट कर KKR को पहली सफलता दिलाई। शिखर धवन की विकेट भी चक्रवर्ती के खाते में आई। वहीं पावर प्ले तक दिल्ली का स्कोर 38 पर एक था। लंबे समय बाद प्लेइंग इलेवन में वापसी करने वाले मार्कस स्टोइनिस शिवम मावी की गेंद पर बोल्ड होकर पवेलियन लौटे। वहीं सत्रहवें ओवर में वरुण चक्रवर्ती गेंदबाजी करने आए। इस ओवर की चौथी गेंद पर हेटमायर ने डीप मिड ऑन पर हवा में शॉट खेला। कोलकाता के शुभमन गिल ने दौड़ते हुए डाइव लगाकर हेटमायर का शानदार कैच पकड़ा। इसके बाद कोलकाता टीम जश्न मनाने लगी। हेटमायर भी आउट होने की निराशा में डग आउट में लौट चुके थे। तभी ऑन फील्ड अंपायर ने कुछ मिनट के लिए रोका और थर्ड अंपायर ने नो बॉल चेक करने का संदेश भेजा। रिप्ले में दिखा कि वरुण का पैर लाइन के ऊपर था। टीवी अंपायर ने नो बॉल का इशारा किया। इस तरह शुभमन का बेहतरीन कैच बेकार चला गया। वहीं हेटमायर ने 10 गेंदों पर 17 रन बनाकर आउट हुए। दिल्ली की बैटिंग भी कुछ खास नहीं रही। टीम सिर्फ 135 पे 5 का स्कोर ही बना सकी। वहीं कप्तान की विकेट लॉकी फर्ग्यूसन ने चटकाई, जबकि सिमरन हेटमायर रन आउट हुए। Pant के सामने चुनौती थी कि वो कोलकाता को जल्द से जल्द आउट करे और फाइनल में पहुँच सके। टारगेट का पीछा करते हुए कोलकाता की शानदार शुरुआत देखने को मिली। पहले विकेट के लिए शुभमन गिल और वेंकटेश अय्यर ने 12.2 ओवर में खेल में छियानवे रन जोड़े। रबाडा ने अय्यर को आउट कर इस साझेदारी को तोड़ा। वहीं एक समय ऐसा लग रहा था कि यही जोड़ी मैच फिनिश करके मैदान से बाहर निकलेगी, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। आवेश खान ने शुभमन गिल को आउट कर दिल्ली को तीसरी सफलता दिलाई। एक वक्त कोलकाता को 30 गेंदों में 23 रन बनाने थे। सोलहवें ओवर में दिल्ली की टीम ने वापसी की। कोलकाता ने 8 रन बनाने में 5 विकेट गंवा दिए। आखिरी 18 गेंदों पर कोलकाता को 11 रन चाहिए थे। अठारहवें ओवर में रबाडा ने 1 रन दिया और कार्तिक को क्लीन बोल्ड किया। वहीं 20वें ओवर में कोलकाता को जीत के लिए 7 रन चाहिए थे। पहली गेंद पर अश्विन ने 1 रन दिया, दूसरी गेंद पर कोई रन नहीं बना। तीसरी और चौथी गेंद अश्विन ने शाकिब और सुनील नारायण को पवेलियन भेजा। पांचवी गेंद पर त्रिपाठी ने छक्का लगाकर कोलकाता को जीत दिला दी। वहीं मैच के बाद पृथ्वी शॉ मैदान पर ही लेट गए और इमोशनल हो गए। इसके बाद साथी खिलाड़ी उन्हें मैदान के बाहर ले गए। खैर दोस्तों, कल के मैच को लेकर आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।